हमने ऐसा अक्सर सुना है कि राजनीती में तमाम राजनेता दिमाग से तो बहुत बात करते हैं लेकिन बहुत कम ऐसे भी राजनेता होते हैं जो कि दिल की बात करते हैं दिल से काम करते हैं और शायद यही वज़ा है कि इंदौर आज लगातार चौथी बार शिखर कुछ मामले में सुच्छता के मामले में तो जरूर कुछ ना कुछ तो काम है जो की दिल से हो रहा है और दिल की ही बात करने के लिए अज MPN उसके स्टूडियो में खास महमान के तौर पर हमारे साथ मौजूद हैं इंदॉर की सबसे लगी महापौर श्रीमती इस मुस्कान के पीछे एक बड़ी कामयावी है और आखिर इस कामयावी का राज क्या है पहले कहा जा रहा था कि पहली बार तो इंदौर स्वच्छता के मामले में अवल साबित हो ही सकता है लेकिन फिर जब इसकी पुन्रा रत्ती हुई यानि की दूसरी बार भी हम नंबर वन आये तो कई लोगों ने आलोचना भी की लेकिन जब हमने हैट्रिक लगाई तो कहा गया कि अभी अंतिम है फाइनल है लेकिन महापौर मालिनी गौर्ड और इंदौर नगर निगम की पूरी की पूरी टीम ने तमाम सफाई कर्मियों ने इंदौर की जागरुक जंता ने ये साबित कर दिया यदि लगन शीलता और सची और कडी मेहनत हो तो कोई सा भी शिखर छुना दूर नहीं असंभव नहीं शाइद ही वज़ाए कि हम साफ सफाई के मामले में चौका लगा चुके हैं और हमारे साथ बड़े ही गौरवानवित पलो को साजा करने के लिए मौजूद हैं महापौर माली नी गौर जी सबसे पहले महापूर जी आपकी दिल की बात क्या है नंबर वन आने के बात दिल ने कौन सी पहली बात थी जो कि कही आपको कि वाकई में आज जनता का दिल छू लिया और दिल से समात सेवा जनता की सेवा करके दिखाए जब मैं सिर्फ विधायक थी तो जब मैं निकलती थी तो मुझे कई सारी कच्रा पेटिया शहर में दिखती थी तो मन में आता था कि यह कैसे हटाया जाए इसको कैसे किया जाए चुकि मेरे पास कोई दाईत्वर दूसरा नहीं था, जिससे मैं उस पर काम कर सुगू, सिर्फ सुझाओ दे सकती थी, लेकिन मुझे मन में बहुत पीडा होती थी, वो कच्रा पेटिया देख्यों, खासकर जब मैं ब्रीज से उतरती थी, पटल ब्रीज और वहां पर, जो वह मुझे महापोर का दाईत्व मिला, सबसे पहले मैंने मन में सोचा कि कच्रा पेटिया कैसे हटाई जाए, इनको हटाने के लिए क्या किया जाए, ये मन में विचार आया, और मैंने सभी से चर्चा की, कमिशनर और हमारी टीम से, कि मेरे मन में आया कि हम क्यों ना घर घर से कि मैंने एक छोटे से गाओ, जहां मेरा नानेरा है, वहां मैंने ये देखा था कि गाड़ी निकल रही है, गाना बजरा और लोग बाहर कच्रा लेकर आ रहे, तो वहीं से मुझे ये प्रेड़ना मिली, और मैंने सब को ये बताया, फिर हमने गाड़ी तयार कर वही, साइकल रिक्षा और गाड़ी, और उसमें अलग-अलग गीला सुखा कच्रे के बॉक्स बनाएं, और एक स्मार्ट वाड लिया, और उसमें हमने ये शुरुआत की, तो हमको काफी सफलता मिली, फिर हमने धीरे-धीरे, अब संसाधनों की कमी थी, तो संसाधन के से जुटाया जाए चुकि जब तक प्रधान मंतरी जी ने आभान कर चुके थे, तो हमने स्वच्छ भारत मिशन में हमको काफी पेसा प्रधान मंतरी जी ने दिया, तो हमने उन संसाधनों को खरीदा और पूरे 85 वार्डों में हमने गाड़िया, डोर-टु-डोर गाड़िया लगवाई और ले जाया जाया kAh tyres ब Ноुहां पर लिटाइसे लोग बहुत परेशान थै बहुत बदबू आती थी मिध्य कर उत्पन्न हो जाती थी और उससे कचरा जलने लगता था तो उसका धुआ बाहर फेलता था तो बहुत बड़ी समस्या थी फिर हमने धीरे-धीरे ये शहर की विवस्ता ठीक कि फिर डेली का डेली सेग्रिगेट करने के लिए हमने ट्रेशिंग-ट्रेंचिंग-ग्राउड पर प्लान किया कि सबसे पहले कचरे क पहाड हटाएं, उसमें से कई सारा कच्रा हमारे उपयोग में आने वाला था, जैसे गीला कच्रा है, उससे बहुत अच्छी खाद बन रही है, सूखे कच्रा में से कई सारी चीजे निकलती, 15-16 चीजे, वो अलग-अलग काम में आती है, तो उसको सेग्रिगेट करके हमने ये सुन्दर बगीचा बना दिया, तो आज आप देखेंगे, वहाँ पर एक कप चाय पी सकते हैं, आप भोजन कर सकते हैं, लोग पिकनिक मनाने जाते हैं, तो ये हमारी बड़ी उपलब बिल्कुल ठीक बात है, कहा जा सकता है, बड़े गौरव की बात है कि वेस्ट मैनेजमे बार शिखर पर विराजमान है, महापौर जी लेकिन उसके बावजूद ऐसा अकसर देखने में आता है कि कुछ ऐसे लोग हैं जो कि शेहर को गंदा करने पर आमदा होते हैं, आज भी लोग जो हैं बाज नहीं आते हलाकि इसको लेकर कि आपने कड़ी कड़े फैसले भी लि लगाएंगे, तो क्या उस दिशा में कदम बढ़ाएंगे? कोई थूकता तो दूसरा मने मैंने एक उधारान देखा कि एक महिला ने एक को पकड़ा, बोले महापोर इतनी सफाई कर रहें, इतनी महनत कर रहें तुम लोग थूक रहें, तो यह जो भावना लोगों के मन में आ गई है, और वो व्यभार में आ गई, आदत बन गई है, त जब आदता के मामले में, जो शिकर हमने चुआ है, उसे बरकरार रखना है, महापोर जी, कोरोना काल, यह वो दोर रहा, जिन्दगीयां बदल गई, और शताब्दियों में ऐसा वक्त आता है, और अक्सर हमने देखा कि इस कोरोना काल की चुनाथी के बावजूद निगम के जो सफाई कर्मी थे, वो सड़कों पर तैनाथ थे, तमाम तरह के लॉकडाउन के बावजूद भी जो है, उन्होंने अपने दाईत्र को निभाया, कैसे आप उनकी पीट सब्त पाएं? बिल्कुल मैं बताना चाहूंगी कि मैं अकेला कुछ नहीं कर सकते थी, सफाई मित्र हो, जन्द प्रतिनी दी हो, हमारे बहुत अच्छे अधिकारी गण है, जो दिन रात इसमें लगे रहते थे, तो मैं सफाई मित्रों का भी बहुत धनिवाद करती, जोनोंने कोरोना काल म में भी इसकारी को किया, दूरी बना कर और हमने पहले से ही, कोरोना विमारी निया, इसके पहले से हमने मास्क, गलव्स, जूते, साड़ी, जो भी उनको आवशकता थी, वो हमने पूरा किया, ताकि वो लोग भी स्वस्त रह सके, इसलिए हमने यह किया था, लेकिन आज कोरो सवच्छता की देवी हैं जहां जाती है वहां सवच्छता का नारा बुलंद होता है क्योंकि पूरी दुनिया में इंदॉर एक आइडियल सिटी के तौर पर भी पहचाना जा रहा है आज इंडिया को इंडिया में ना केवल इंदॉर को सवच्छता के मामले में बलकि इंदॉ योग आ गये हैं तो यह स्वच्छता के कारण और डाक्टरों का कहना कि स्वच्छता के कारण मलेरिया डाइरिया और अस्थमा जैसी बीमारिया कम हुई तो और प्रदूशन विभाग का कहना कि 42 परसेंट धूल के कंड कम हुए तो यह हमारे लिए बहुत बड़ी बात है और लोग यहां पर आकर बस रहे हैं यह भी एक स्वच्छता में एक लब्दी है मतलब यह स्वच्छता की देवी का अश्रवाद है इन दौर को ऐसा कहा जा सकता है प्यार सभी लोगों के लिए है पूरी जनता के लिए है जनता ने जिस तर मुझे प्यार इसने आशिरवाद दिया है मैं उनकी रिनी हूँ बड़ी बात है जनता की रिनी है और मुझे ऐसा लगता है जनता का सदेव रिनी रहना भी चाहिए क्योंकि वो जनता ही है जो कि सीधे शिखर पर विराजमान हमारे इन दौर के इस पायदान को नाकेबल बरकरार रख सकती है बलकि आप जैसे जन प्रतिनितियों का होसला भ अगरी को मिलेगा जहां पर एक आज के दौर की अधुनिक देवी अहिल्या प्रकट होंगी और सुच्छता के मामले में शिखर पर ले जाएंगी विकास कराएंगी और राजनीती में भी शुच्छता का उधारन प्रस्तुत करेंगी यह क्या ऐसे कुछ संभव हो पाया यह मैंने सब बहुत करीब से मेरे घर में देखा था मेरे पति देव लक्षमान सिंग जिगोड लखंदा दा राजनीती में थे और में ग्रहनी थी ने लेकिन सभी कारेकरताओं कामान सम्मान करना मेरा धर्म था और मैं हमेशा उनके स्वागत सतकार करती थी राजनीती पे मैं तो नहीं थी लेकिन बहुत करीब से मैंने देखा है और उनी की की प्रहणा से लखंदादा की प्रहणा से और अद्रशे शक्ति के रूप में मेरे वो साथ है तो मैं कुछ कर पा रहे हूं स्यासत में साबगोई होना एक बड़ी बात होती है और यही साबगोई जो है श पहली बार महापौर की कुर्सी संभाली तब पहला विजन क्या था क्या तब से ही ठान लिया था कि सोच्चता के मामले में अगरणी इस शहर को बनाना है या फिर आपने आगे जैसे-जैसे कदम बढ़ा है तब महसूस किया कि यह एक ऐसा शेत्र हो सकता है जिसमें शहर को महापौर का दाइत्व मुझे मिला और सबसे पहले तो मैंने कच्रा प्रभंदन का काम किया क्योंकि जिस प्रकार से इंदोर शहर में कच्रा था और जो कंपनी हमारे काम करती थी उसके करण हमको को खड़ा होना पड़ा था तो कच्रे का काम तो था ही उसके अलावा कई सार होते हैं थी हमने बहुत से फुल कुलियाओं का निर्मान किया हमने स्मार्ट सीटी का काम किया हमने अमरत योजदा में 28 नवी टंकिया बनाई हमने सवच्छ भारत मिशन से कई संसाधन खरीदे तो ऐसे कई शहर के काम आप सभी ने देखा जवार मारग का पूल हमने तीन महिन में बना कर तयार किया तो कई सारा काम हमने सुच्छता के अलावा भी किया इस शहर को बनाने में और सभी लोगों ने भरपूर सहीयोग किया सभी हमारे जनप्रतिनी थी पारशदगर्ण जो अपने अपने वार्ड के जो भी काम होते थे वो हमने किये हैं चाहे वो कांग्र अमरत योजना में हमने बड़े बगीचे बनाये हैं विश्राम बागो सीरपूर तालाब के महां एक बड़ा बगीचा बन रहा है एक स्ने नगर में बन रहा है तो एसे कई बड़े बगीचे और 28 नहीं पानी की टंकिया और आप सभी ने देखा बाइपास पे भी बड़ी ला अधर एकड़ वाला और चुनोती पूर्णा एरिया हमने रेट्रोफिटिंग एरिया लिया उसमें स्मार्ट सीटी के हमने कई सारे काम के उसमें एक नंबर तीन नंबर और चार नंबर विदान सभा का क्षेत्र आता है उसमें कई सारा काम हुआ है तो ऐसे शहर में अने को जाता है किञी ऐसा सफना है जो दूरा रह गया है आपको लगता है कि थोड़ा और हुदा मिल जाता इस कारेकाल मेर में और इचte बिलकुल एक काम है मैं मेरी मन में हमेशा से सअथर नंबी अच्शी के मन में भी था कर बोड़कु चान्ड़मारी ऐा हुए मेरे कारिकाल मे में बहुत सुन्दन ददी बहती थी उसको बहते वह मुझे देखना है तो यह एक सपना है और आगे जो भी महापौर होंगे उनको मैं सुझाओ भी दूंगे उनको करने के लिए चले बड़ी बात है दूर द्रश्टी और पक्का इरादा कुछ ऐसा ही यहाँ पर बात कर रही है महापौर श्रीमती मालीनी गौर जी और लगातार यह भी बता रही है कि कैसे पहला कदम जब उठाया था तो एक संकल्प था एक द्रड इच्छा शक्ती थी और शायद यही व संत्री नरेंद्र मोदी जी भी आप से विकास को लेकर या सुच्छता को लेकर कभी कोई सलह आया कोई सुझाव मांग सकते हैं ऐसे में क्या दिल में है क्या देश के और भी शेहरों में इंदौर का यह फॉर्मूला लागू होना चाहिए ताकि हम एक भारत को स्वच्छ भ बाहर से सुच्छता को देखना आये तो यह हमारी लिए बड़ा ही अचीवमेंट है और जिस प्रकार से सभी लोग देखना आता तो मेरे मन में एक इच्छा है और वे वो पूरी भी हो सकती है एक ट्रेनिंग सेंटर खोलने का वीचार मन में आया है ताकि लोग वहां पर आ वहां पर काम कर सके और अपना शहर भी सुंदर बना सके बड़ी बात है हम नंबर वन तो हैं ही लेकिन आपको नंबर वन कैसे होना है दूसरे शहरों को यदि सीखना है तो इन दौर आकर प्रशिक्षन लेने की बात भी जो है यहां बर मालीनी गौड जी कह रही है और यद से आपको अवरोध महसूस हुआ या कभी लगा कि टीम के कुछ सदस से जो है वो असयोग करा है ने ऐसा कोई पल तो नहीं आया लेकिन हा इस शहर से जब हमको आवारा पशु हटाना था तो मैंने सभी जनप्रतिनी धियों से चर्चा की उनके साथ बेटकर मैंने उनसे बात करके कहा कि हम लोग यहां से आवारा पशु हटाने वाले हैं आप लोगों को कोई दिकत नी हो तो मैं यह काम कर पाऊंगे आगे तो सभी लोगों ने सहमती दी और उसके बाद हमने इस शहर से आवारा पशु उटा तो सभी राजनितिक दल्लों ने भी खुब सहयोग किया तो मैं सभी का धन्यवाद करें अचे बताइए कि मनीर सिंग जी का नाम जो है लगातार आता है सामने कहा गया कि जब वो निगम आयुक्त थे तो उन्होंने पूरा खाका खीचा पूरी यह कारियोजना तैयार की जिसे आपने हरी जंडी दी और बाद में जो है यह सपना सा किया है तो सभी हम लोग समन्धवाए बिठा के काम करते थे किसी एक योजना नहीं होती थी हम सब मिलकर उस योजना को तयार करते थे और हमारा कोडिनेशन बहुत अच्छा था और उसी से हम चाचा करके आगे काम करते थे आपके महापौर कारिकाल में आपको दो निगम अका किन से बेहतर लगे आपको किन के साथ काम करना ताल में सामंचे से बठाना आसांल से डूनों गया है और हम लोगों ने मिलकर काम बराबरी के नंबर देंगे आप दोनों को अच्छा होना चाहिए दोनों न अच्छा काम चाहिए शहर की प्रथम नागरिक हैं चुकि उनकी जो आवाद है वो सरकार के कानों तक भी पहुंचती है लिहाजा अफसरों का जब जब रिपोर्ट कार्ट तयार होता है तो जन प्रतिनिदियों की भूमी का जो है उसमें सबसे महतुपूर्ण सबसे एहम मानी जाती है मापोर्ट जी आपके दिल की बाद भी दौर की जनता जानना चाहती है हम अकसर आपको कभी गाना गुन गुनाते हुए भी देखते हैं सुबह पांच बजे तुमें इतना कुछ हो गया दिल में सिर्फ काम करने की इच्छा होती क्योंकि मैं व्यस्ता रहती हूं तो मुझे अच्छा लगता है क्योंकि पूरा दिन भर मेरे दिमाग में मेरे पती होते हैं और मैं काम काम में व्यस्ता रहती हूं तो और वो मेरे साथ होते तो बहुत अच्छा लगता है मुझे काम करना और वो मुझे हमेशा प्रेलना देते रहते हैं सभी लोगों का मैं जितने समय तक इस संसार में रहूं काम करती रहूं सबके यही मेरी इच्छा इस पल में आप सबसे ज़्यादा अपने पतिदेव को मिस करती हैं कहा जा सकता है बढ़ी बात है बहराल एक ग्रहणी है नारी है महिला है तो सभाविक सी बात है कि इमोशन्स जो होते हैं वो लगातार रिफ्लेक्ट होते हैं और पॉलिटिक्स में होने के बावजूद भी साब गोई सपष्ट वादिता और सीधी बात कहने का जो माद्दा है वो श्रिमती मालीनी गौड़ जी के पास है शायद यहीं वजा है कि दिल से किया गया जो भी का होता है उसे इश्वर भी जो है सफलता और काम्याबी जरूर प्रदान करते हैं बहुत सार आपका वक्त लिया जाते-जाते महापार जी क्या कहना चाहेंगी आने वाले दिलों में हो सकता है कि हम आपको मंत्री के तौर पर देखें भविश्य में सांसर्थ के तौर पर भी और सवच्छता के मामले में जो आपने आधर्ष प्रस्तुत किये हैं तो कहीं ये भी कहना गल्यत नहीं होगा कि प्रदान मंत्री जी कि किसी सवच्छता वरली कमिटी करे अध्यक्षता करते हुए भी आपको लेखें जी मैं आगे का नहीं सोचती हूँ मैं वर्तमान में जीती हूँ और जो भी दाइत्वा आगे मुझे पार्टी संगठन देंगे वो मैं दाइत्वा पूरा करूंगी और सभी पूरी इंदोर की जनता से कहना चाहूंगी कि आप सभी ने जो नगर निगम को मुझे सहयोग किया है जो जो हमने कहा वो आप सभी ने डॉप्ट किया अपनाया उसके लिए में रधे से धन्यवाद देती हूं क्योंकि जनता जब तक अवेर नहीं होती है तो हम आगे नहीं बढ़ सकते और आप सभी ने खुब सहयोग किया है मैं आप सभी के साथ मिलकर जिस प्रकार से हमने काम किया है आगे भी हम करते रहेंगे जो भी महापोर होंगे उनके साथ भी आप इसी प्रकार और जो हमने विवस्ता बनाई है सुद्रड किये उस पर आप सभी उत्रेंगे तो आपका नाव आपके शेहर का नाम सभी को यही संदेश देना चाहती हुझ कि आभी आगे भी इसी तरह आप सभी allora उब करते सब्सुद्व करते जाते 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 था वाजने तेक्षिपा मेरे जहन 현 बहुत सारी आप targeting की कारा करता कि सभी लोगों का आशिरवाद रहता है और मुझे समय-गल बताते हूं मारक दर्शन भी देते हैं मैं सभी का रधया से धन्यवाद करते हैं रदे से धन्यवाद है, धन्य है कि धन्यवाद का ये शन जो है इंदौर वासियों के समख्ष आया और इंदौर को चौका लगाने की तो बदाई ही बलकि ऐसे नारी नेत्रत्व की भी बदाई जिसने वाकई में अपने पूरे कारेकाल में थाबित करके दिखाया कि वो घ्रह अजमान हुए है, उमीद है कि आने वाले दिनों में हम इसी सिलसले को बरकरार रखेंगे और स्वच्छता का नारा आप और हम यूहीं बुलंद करते रहेंगे, फिलहाल MP News के स्पेशल सेग्मेंट में इतना ही ताज़ा-तर इन खबरों के लिए लगातार बने रहें, आपक कंद बाना, जरा भी नबुले